Hey guys, welcome to my channel ABROCKZZ Teams. पहली एक मैच होने वाला है वुमेन्स यूरो लीग का, Belgium women versus Iceland women के बीच तीन घंटे बयालीस मिनट बाद, मतलब साढ़े नौ बजे। तो बात करें, मेरा TELEGRAM CHANNEL लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन में, जाओ फटाफट नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक पर करो क्लिक एंड ज्वाइन हो जाओ। और गाइस, हम इस वीडियो के अंदर किसी भी तरह की चीज़ को प्रोत्साहित नहीं कर रहे, ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा सेफ और नॉलेजेबल है। तो बढ़ते हैं आगे, बात करें अगर हम इस मैच की, मैच है बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग। तो मैं आपको बता दूँ, बेल्जियम और आइसलैंड का मैच है। तो आइसलैंड की कुछ वुमेन्स हैं जिनका नाम बिल्कुल एक जैसा है, मतलब इनके लास्ट में ना D O double T I R लगता है, जो कन्फ्यूज़न के लिए, जो कन्फ्यूज़न क्रिएट करता है। ये देखो इनके हर नाम के पीछे। तो ये ना क्या होता है कि कई लोग यहाँ बड़ी गलती करेंगे बहुत। तो यार देखो, मैं टीम ना दस मिनट पहले पोस्ट करूँगा कि आप ना आराम से लगा लो, गलती मत करना, ठीक है, बस मैं इतना कहूँगा। और टीम मैंने टे-, मेरे TELEGRAM CHANNEL पे आएगी। तो बात करें गोलकीपर की, पहली गोलकीपर है सेंड्रा। सेंड्रा एक नॉर्मल गोलकीपर रही है, लेकिन अगर हम बात करें इनके रैंकिंग पोजीशन की, तो मैं आपको बता दूं बेल्जियम टीम रैंकिंग में इनसे आगे है। और head to head head to head records में अगर देखा जाए तो बेल्जियम टीम ने इन्हें काफ़ी बार हराया। उसके बाद बेल्जियम टीम जो है वो कंसिस्टेंसी में जीती है, लेकिन आइसलैंड कंसिस्टेंसी में नहीं जीती। इसलिए मुश्किल का सारा सामना आइसलैंड की गोलकीपर को करना होगा, जो कि अगर गोल रोक देती है तो अपनी टीम के लिए अच्छी साबित होगी, लेकिन अगर ज़्यादा गोल नहीं रोक पाती तो वही मुश्किल क्रिएट होगी जो हर मैच में होती आ रही है इनके लिए। बात करें केमन की, देन यहाँ पर आती है जैनिस केमन। इनकी ऐसी डिफेंडर्स हैं जिनको स्ट्राइकिंग भी आती है, मिडफील्डिंग भी आती है, डिफेंडिंग भी आती है। और उनमें से एक प्लेयर है ये, जिसका नाम है जैनिस केमन। ये स्ट्राइकिंग भी करती है, ये मिडफील्डिंग भी कर लेती है, ये डिफेंडिंग भी करती है, लेकिन मेरे को डाउट है आज ये स्ट्राइकिंग करेगी। सो ये चैनल, ये आपको कोई और चैनल पे शायद ना कोई बताए, लेकिन मेरे चैनल पे ऐसी चीज़ें पता लगती रहेंगी जो एकदम जिन चीज़, चीज़ों का एकदम मतलब फैक्ट होता है, जो ओरिजिनल बात है, मैं वो करता हूँ कि केमन स्ट्राइकिंग करती है, इसने कुछ मैचेस में स्ट्राइकिंग की है और कंसिस्टेंसी में गोल्स भी किए हैं। सो इस प्लेयर को ड्रॉप मत करना। और हाँ, अगर आप भी ग्रैंड लीग खेलते हो या अगर आप स्मॉल लीग को ज़्यादा खेलना पसंद करते हो, मतलब जो भी कॉन्टेस्ट खेलते हो, तो उसमें केमन को अपना वाइस कैप्टन रख, रख सकते हो, क्योंकि ये बहुत ज़बरदस्त प्लेयर है। शायद मैं बार बार ना बोल पाऊँ, लेकिन इतना ही कहना बहुत है। एंड आगे से बात करें नेक्स्ट प्लेयर की, देन यहाँ पर है Davina. Davina is a normal player. Davina मेरे को नॉर्मल लगती है, मतलब इसके अंदर कुछ खासियत नहीं है ज़्यादा, लेकिन कोई बुराई भी नहीं है, मतलब बिल्कुल डिसेंट खेलती है। एंड आगे से अगर बात करें, अब आती है टॉप की असिस्टर एम्बर। एम्बर की असिस्ट अगर देख लेना भाई, दीवाने हो जाओगे इसकी असिस्ट के, क्योंकि ये क्या कर, क्या खेलती है। और आगे आती है की प्लेयर, ये ना कभी-कभी चलती है जॉडी, तो लेकिन जब ये चलती है, देन मैंने उस दिन इसको एक मै-, एक मैच हुआ था, इन्होंने एक टीम के खिलाफ मैच खेला था, मुझे नाम नहीं याद आ रहा यार, पता नहीं किसके खिलाफ था यार, आइसलैंड तो नहीं थी, मेरे को याद आएगा तो मैं बता दूंगा। एक ना टीम थी, एक कंट्री थी, उनके खिलाफ इन्होंने उन्नीस गोल कर दिए थे, उन्नीस गोल, नाइनटीन गोल्स, जिसके अंदर सब प्लेयर ने गोल किया था, इसने भी, इसने भी, मतलब एक एक इनकी प्लेयर ने। वो नाइनटीन गोल्स आर नॉट जोक। और सामने वाली टीम ने कितना गोल किए? ज़ीरो। अब आप खुद समझदार हो कि बेल्जियम में क्या पावर है।
आगे से बात करें पहली प्लेयर जो सामने वाली टीम की मिडफील्डर डैगनी, डैगनी इनकी मेन प्लेयर है। डैगनी को कोई भी ड्रॉप नहीं करेगा मेरे हिसाब से, आपका कोई भी ओपोनेंट अगर वो खेलती है तो कतई कोई ड्रॉप नहीं करेगा। एंड आगे से बात करें बजॉर्क की, सारा बजॉर्क एक नॉर्मल प्लेयर है, हालांकि ड्रॉप करना चाहो तो कर सकते हो, लेकिन आपके पास ऑप्शन नहीं है क्योंकि ना आप इसकी जगह डिफेंडर ले सकते हो ना कोई और, ठीक है, तो बचती यही है। एंड आगे से बात करें नेक्स्ट प्लेयर की, देन यहाँ पर मैंने लिया है अगला, तो अगला खेलेगी तो मैं लूँगा। इनके यार नाम बड़े मतलब कन्फ्यूजनेबल है यार, क्या मैं खुद एक बार कंफ्यूज हो गया था, मानोगे नहीं, मैं टीम क्रिएट कर रहा और मैंने गलत प्लेयर उठा रखी थी, फिर मैंने अभी चेक किया, मतलब इनके नाम ना तभी पूरे पूरे देख लो, ठीक है। इसका नाम है अगला एल्बस। एंड आगे से अगर बात करें वोलियट की, टेसा वोलियट आपको गोल करती नज़र आएगी, और मैं लिख के तो नहीं दे सकता, लेकिन मेरे हिसाब से आज ये दो तीन गोल करने वाली है। सिलेक्शन जिस हिसाब से इसकी कम है ना, और जिस हिसाब से इसका रिकॉर्ड है, ये ये हमें क्या दिखाता है, जीत, सीधी सीधी जीत। एंड आगे से बात करें नेक्स्ट प्लेयर की, यहाँ पर है टाइन, देन बहुत बढ़िया चलती है टाइन, बहुत बढ़िया। टाइन के भी खेलने का तरीका एकदम नेक्स्ट लेवल है, इसको खेलते हुए देखा तो करो एक बार क्या करती है ये, ठीक है। एंड आगे से अगर बात करें, और हाँ मेरी बात सुन लो, अगर वोलेट ने दो तीन गोल किए तो ये पीछे नहीं रहने वाली, ये भी एक दो कर सकते, मतलब ये हाई गोल स्कोरिंग मैच हो सकता है अगर हाफ टाइम से पहले कुछ कमाल कर देती हैं ये वुमेंस। आगे हर्लिंग, तो ये ज़्यादा नहीं चलती, ये मेरी रिस्की प्लेयर है। एक्चुअली क्या है ना, मैं इसकी जगह चाहता तो मैं इसको भी ले सकता था, लेकिन मैंने रिस्क लिया क्योंकि ना जब ये चलती है तो मैंने इसको कई बार एक दो गोल करते देखा है, लेकिन जब ये फ्लॉप होती है तो जल्दी सब्स्टिट्यूट भी होती है, तो ये तो फुल्ली रिस्की प्लेयर है, इस पर मुझे उम्मीद भी कम है, तो मैं ले रहा हूँ बस। आगे से बात करें कैप्टन की, मेरी कैप्टन है वोलियाट, वाइस कैप्टन है केगनी, बहुत सेफ टीम है। बाकी और सेफ जाना है तो केमन को वाइस कैप्टन रख सकते हो, लेकिन मैं राय दूंगा मत रखो, क्योंकि ये मैं आपको दे नाइन्टी नाइन परसेंट आप जीते हुए हो ये वाला मैच, ठीक है, बस दिमाग से चलो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।